और इस वीडियो में हम बात करेंगे gynecomastia के बारे में। यूजुअली जो यंग मेल्स हैं उनमें ये हार्मोनल इम्बैलेंस के कारण से puberty के टाइम में देखने को मिलता है। न्यूबॉर्न बेबीज़ में भी कई बार मैटरनल हार्मोन्स के ज़्यादा होने की वजह से भी ब्रेस्ट एनलार्जमेंट देखी जाती है। वो लोग जिनका वेट नॉर्मल से ज़्यादा है, तो ओबेसिटी के साथ भी gynecomastia की प्रॉब्लम होने की संभावना है। इसके Symptoms क्या क्या हो सकते हैं? तो सबसे पहले तो ब्रेस्ट का साइज जो है मेल्स में वो नॉर्मल से ज़्यादा बड़ा दिखता है, उनकी सेंसिटिविटी ज़्यादा हो सकती है, उनमें Pain हो सकती है। इसके लिए एक सिंपल सर्जरी की जा सकती है, जैसे कि लाइपोसक्शन एंड मैस्टेक्टमी। लाइपोसक्शन का मतलब है कि बहुत ही छोटे चीरे से हम ब्रेस्ट के अंदर एक्सेसिव फैट को रिमूव कर सकते हैं। इस एक्सेसिव ब्रेस्ट टिश्यू को निकालने के लिए हम निपल के अराउंड जो डार्क एरिया उसके और नॉर्मल स्किन के बीच में जो लाइन रहती है उसके अराउंड एक सर्कुलर इंसिजन देकर उसे ब्रेस्ट टिश्यू को निकाल देते हैं। बाद में इसका निशान ना बराबर ही रहता है।